तुम्हारी पूरी ज़िंदगी बर्बाद होने वाली है, तुम्हारी पूरी लाइफ डिस्ट्रॉय होने वाली है। स्टडीज़ बताती हैं जो लोग कम सोचते हैं उनका आईक्यू बहुत ज़्यादा होता है in comparison to those people जो कुछ ज़्यादा ही सोचते हैं। पूरे दिन कुछ भी सोचते रहेंगे, नेगेटिव थिंकिंग करते रहेंगे। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप एक एडल्ट हो या फिर एक स्टूडेंट हो। overthinking एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है और ये एक लार्ज क्वांटिटी ऑफ पीपल के अंदर पाई जाती है। तो आज इस वीडियो के अंदर कुछ ऐसे ही साइंटिफिक स्टडीज़ की बात करूंगा जो आपको बता देंगे कि overthinking कितनी बड़ी प्रॉब्लम है और अगर इसे समय के साथ सही नहीं करा गया तो ये आपकी लाइफ को कैसे डिस्ट्रॉय कर सकती है। एक नॉर्मल इंसान के दिमाग के अंदर एक दिन में सेवेंटी थाउजेंड थॉट से भी ज़्यादा थॉट्स आते हैं और जिनके अंदर नाइन्टी फाइव परसेंट थॉट्स एकदम यूजलेस होते हैं, उनका कोई काम नहीं। सिर्फ फाइव परसेंट थॉट्स ऐसे होते हैं जिनसे आप कुछ प्रोडक्टिव काम कर सकते हैं। बट ये जो human brain है वो ज़्यादा अट्रैक्ट होता है नाइन्टी फाइव परसेंट थॉट्स को लेकर और उनके अंदर नेगेटिव थॉट्स होते हैं और कुछ ऐसे थॉट्स हैं जो आपकी overthinking को ज़्यादा कर सकते हैं। तो आपको बहुत ज़्यादा कॉन्शियस रहना अपने ऊपर कि मुझे बस ये चीज़ पर फोकस करना है। आपके अंदर नाइन्टी फाइव परसेंट थॉट्स ऐसे हैं जो आपको डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं, आपकी overthinking की प्रॉब्लम को और बढ़ा सकते हैं। तो overthinking से यार हमारी लाइफ में क्या इम्पैक्ट होता है? जो सबसे पहला इम्पैक्ट होता है वो हमारी क्रिएटिव स्किल्स डाउन होती हैं। अब इसको एक बार रियल लाइफ एग्जांपल से समझते हैं। एक बार क्या होता है, एक बंदा था जिसका नाम था हैरी हुडिनी। अब इसको मैजिशियन बोलते थे। अब इसको मैजिशियन इसलिए बोलते थे क्योंकि ये जेल्स में जाता था और बोलता था कि मैं तुम्हारे लॉकर को सिर्फ एक घंटे के अंदर तोड़ के बाहर आ सकता हूँ। तो इसकी बात सुन के बहुत सी आसपास की जो छोटी मोटी जेल थी वो अट्रैक्ट हुई और इसे बुलाया गया और इसने एकदम अच्छे से उनके लॉकर को तोड़ दिया एक घंटे से पहले ही। अब ये सब चल रहा था और उसको फेम भी मिल रहा था, वो पॉपुलर भी हो रहा था। और फिर एक दिन जो कंट्री की सबसे बड़ी जेल थी जहाँ लॉकर तोड़ना यार नामुमकिन था। अब इन लोगों ने हुडिनी को चैलेंज करा, ओपन चैलेंज दिया कि हमारे लॉकर का ताला तोड़ के देखा। तो हुडिनी आया और उसने भी चैलेंज को एकदम एक्सेप्ट कर लिया। और फिर एक प्रॉपर डे डिसाइड हुआ जिस दिन हुडिनी अपना वन आवर वाला चैलेंज वहाँ पे करके दिखाएगा। काफ़ी बड़ी भीड़ थी और जब हुडिनी आ रहा था लोग उसको प्रेस कर रहे थे, लेकिन जब वो लॉकर के अंदर जा रहा था तो वहाँ पे खड़े एक शख्स ने उसको बोला कि हुडिनी ब्रो, ये जो ताला है ना ये कंट्री का सबसे बड़ी जेल का ताला है और इसको तोड़ना इतना ईजी नहीं, it is not going to be very easy for you, थोड़ा सा ध्यान रखना ब्रो। तो ऐसा बोला उसने और इससे हुडिनी का यार कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस थोड़ा सा डाउन हो गया और वो लॉकर के अंदर गया। प्रॉपर टाइम एकदम स्टार्ट कर दिया गया एंड जैसे ही टाइम स्टार्ट हुआ वो अंदर गया और उसने अपनी बेल्ट खोली और बेल्ट से एक आयरन का पिन निकाला जिसकी मदद से वो ताला खोला करता था। उसने उसको निकाला। टेन मिनट बीत गए, कुछ नहीं हुआ। आधा घंटा बीत गया, वो भी कुछ नहीं हुआ। फिर एक घंटा बीत गया यार, उसको गुस्सा आ रहा था अपने ऊपर, क्यों नहीं कर पा रहा, एकदम लाल हो गया था उसका मुंह, बट कोई भी रिजल्ट नहीं आ रहा था। फिर एकदम उसको इतना ज़्यादा गुस्सा आता, फिर अचानक से अपने हाथों को उस दरवाजे पर पटकता है जेल के और वो नोटिस करते कि दरवाज़ा हल्का सा डिस्प्लेस होता है, तब उसे जाके पता चलता है ये तो पहले से ही खुला था, लेकिन वो अपने overthinking के चलते हुए उसको खोल ही नहीं पा रहा था, उसको देख ही नहीं पा रहा था कि दरवाज़ा पहले से खुला है। अगर वो एक बार चेक कर लेता कि जो चीज़ यार एग्जिस्ट ही नहीं कर रही वो उसके बारे में सोचे जा रहा है, वो ताला रियल लाइफ में एग्जिस्ट ही नहीं करता था, लेकिन वो उसके ब्रेन में लॉक हो चुका था कि हाँ यहाँ पे एक ताला लगा जिसके मुझे खोलना है, और इसके चलते वो खोल नहीं पाया और उसकी उस दिन बहुत ज़्यादा बेइज्जती हुई। तो यार जो हुडिनी की जो story थी उससे हमें एक बहुत बड़ा लेसन सीखने को मिलता है कि यार जो काम हमें करना है ना उसे बस करना, उसके बारे में इतना सोचना नहीं, उसकी इतनी हाइप्स नहीं क्रिएट करनी। अगर हम काम को स्टार्ट करेंगे तो एक दिन ख़त्म हो जाएगा, लेकिन अगर हम उसके बारे में सोचते रहेंगे तो अपने हम पूरे दिन का एटी परसेंट टाइम सिर्फ सोचने में बिता देंगे, लेकिन हमारे पास एट द एंड कोई रिजल्ट नहीं होगा। प्लस आप जितना कम सोचोगे यार आपकी लाइफ उतनी ज़्यादा हैप्पी होगी और आप उतना ज़्यादा जी पाओगे खुलकर। बट अब तुम लोग बोलोगे कि night buzz ब्रो, अगर मेरे को overthinking की प्रॉब्लम है तो मैं इसको कम कैसे कर सकता हूँ, एलिमिनेट कैसे कर सकता हूँ अपनी लाइफ से। तो इसका एक सिंपल सा सोल्यूशन देता हूँ तुम्हें। तुमने मेडिटेशन का नाम सुना होगा, तुम अगर उसको प्रैक्टिस करते हो तो तुम्हें काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तुम्हारे दिमाग में जो सेवेंटी थाउजेंड थॉट्स आते हैं ना वो बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाएंगे और सिर्फ क्वालिटी एंड प्रोडक्टिव थॉट्स ही तुम्हारे ब्रेन के अंदर आएंगे। एक बहुत ही फेमस मेडिटेशन जो इस काम में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है वो है विपासना। अब विपासना के अंदर तुम्हें करना क्या होता है, तुम्हें पलथी मार के बैठ जाना है नॉर्मल योगा की पोजीशन में, एंड उसके अंदर तुम्हें जो तुम्हारी नॉर्मल ब्रीदिंग है तुम्हें बस वही करनी है, ना ही तुम्हें फास्ट ब्रीदिंग करनी है, ना ही तुम्हें स्लो ब्रीदिंग करनी है, तुम्हें नॉर्मल ब्रीदिंग करनी है, जिससे तुमको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होने वाली है तुम्हारा स्ट्रेस को रिड्यूस करने में। So guys this was the video. अगर तुम्हें video पसंद आया है, क्वालिटी कंटेंट लगा है, तो इस चैनल को कर दो सब्सक्राइब और video को कर दो लाइक।